और अब देहरादून का एक मामला, जहां लड़की हिंदू और लड़का मुसलमान। हालांकि अभी साफ नहीं है कि ये लव जिहाद ही है क्या, फिर भी बवाल इस पर हो गया है, वो भी इतना कि जमकर पत्थरबाजी हुई। अब पुलिस पता लगा रही है कि इसका मास्टरमाइंड कौन है।
ये दोनों तस्वीरें उत्तराखंड की राजधानी देहरादून की हैं, जिसमें एक तस्वीर छब्बीस सितंबर की रात की है, जिसमें दो पक्ष के लोग एक दूसरे पर पथराव कर रहे हैं। दूसरी तस्वीर पथराव के बाद उस बवाल की है जिसका उबाल अगले दिन सुबह होने के बाद भी नहीं थमा। पथराव और बवाल की कहानी लव जिहाद से जुड़ी है। लड़का मुस्लिम है और लड़की हिंदू, दोनों देहरादून रेलवे स्टेशन पर घूम रहे थे। लड़की नाबालिग है और एक दिन पहले ही बदायूं से भागकर देहरादून पहुंची, जिसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट बदायूं के थाने में दर्ज है। लेकिन जब इसकी खबर हिंदू समाज के लोगों को लगी तो उन्होंने मुस्लिम लड़की की पिटाई कर दी, जिसके बाद मुस्लिम समुदाय के लोग इकट्ठा हुए और उन्होंने हिंदू समुदाय के लोगों पर पत्थरबाजी शुरू कर दी। और देखते ही देखते इस घटना ने हिंसा की शक्ल ले ली। इस पत्थरबाजी में दर्जनों लोग घायल हो गए।
सर साइड साइड से उठा उठा के फेंक रहे थे।
साइडों में क्या पत्थर रहते हैं पड़े हुए?
हाँ जी सर, बड़े बड़े आधे आधे ईंट पड़े हुए थे साइडों में, उठा उठा के फेंक रहे थे सर।
तो जिस समय ये पथराव हो रहा था तो उस समय क्या पुलिस थी यहाँ पे?
पुलिस थी सर, पुलिस रोकने की कोशिश की पर उन लोगों ने पत्थर नहीं रोका।
लड़का और लड़की दोनों यू पी के बदायूं के रहने वाले हैं। ऐसे में देहरादून में इतना बड़ा बवाल होना कई सवाल खड़े कर रहा है। पत्थरबाजी की इस घटना में पुलिस ने बजरंग दल के नेता विकास वर्मा को हिरासत में लिया है, जिसको लेकर शुक्रवार को उस वक्त माहौल गर्मा गया जब विकास की रिहाई के लिए बजरंग दल के कार्यकर्ता घंटा घर पर धरना देने पहुंच गए।
ABP news आपको रखे आगे।